हेलो एवरीवन, आज है 6 नवंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Vedanta के बारे में। देखो, Vedanta में एकदम से बहुत बड़ी आग लगी हुई है, लेकिन पीछे से कुछ नेगेटिव अपडेट भी चल रही है जिसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस भी करेंगे और साथ में ये भी चर्चा करेंगे कि जो तेजी पकड़ी है Vedanta ने, क्या ये कंटिन्यू रह सकती है कि नहीं आने वाले दिनों में। वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Vedanta का शेयर 322 पे ट्रेड करें, साढ़े छः परसेंट की तेज़ी थी यहाँ पर फ्राइडे को, और एक महीने में अगर आप देखो तो ये बहुत ज़्यादा तेज़ी दिखा चुका है। दो सौ अस्सी रुपये से ये भाग ही रहा है, साढ़े दस परसेंट की तेज़ी है ये। इवन एक साल में भी अगर आप देखोगे तो जहां था वहीं पर आ चुका है, ठीक है, लेकिन टूट कर आया था चार सौ पैंतीस रुपए से। देखो, गिरावट की पहली वजह थी रशिया यूक्रेन क्राइसिस, दूसरी वजह थी सरकार ने टैक्सेशन लगाया था बहुत ज़्यादा और ये टूट गया। लेकिन अगर आपको पता हो तो इसी साल, इसी साल एक साल के अंदर Vedanta आपको तकरीबन साठ रुपए से लेकर पैंसठ रुपए का डिविडेंड भी पे कर चुका है अभी तक, और शायद दिसंबर में भी पे कर सकता है। तो अभी तक ये इस साल में पैंसठ रुपए तक का डिविडेंड तो पे ऑलरेडी भी कर चुका है। और यहां पर जब ये टूटा था ना, दो सौ सोलह रुपए के आसपास गया था, ठीक है, तब मैंने कहा था कि हाँ खरीदारी के अब मौके यहां पर बनेंगे, लेकिन उसके बाद तेजी देखने को मिली और शुरुआती तेजी की वजह जो थी यहां पर से वो थी इनका सेमीकंडक्टर बिजनेस का सेटअप करना। और जैसे ही खबर आई कि सेमीकंडक्टर बिजनेस गुजरात में ये लोग सेटअप करने वाले हैं, एकदम से भाग गया। लेकिन यहां पर Vedanta ने एक और गेम खेल लिया। Vedanta ने कहा कि जो सेमीकंडक्टर की फैक्ट्री सेटअप हो रही है, जो नया बिजनेस इनका एस्टेब्लिश हो रहा है, उसका और Vedanta लिमिटेड का कोई रिलेशन नहीं है। मतलब कि अगर वहां पर कितना भी फायदा हो, Vedanta लिमिटेड को उससे कोई फायदा नहीं होने वाला है। तो जाहिर सी बात है उसके बाद एक करेक्शन भी आया और काफी ज्यादा टूटा था ये, लेकिन दोबारा तेजी आ गई। क्योंकि देखो अभी Vedanta एक ऐसा नाम बन चुका है ना कि हर कोई, हर स्टेट्स इनके साथ अब काम करना चाहता है। जैसे ही इन्होंने सेमीकंडक्टर का अनाउंसमेंट किया, अब बाकी की भी तो कंपनी है ना, Vedanta लिमिटेड की भी कई सारी कंपनीज है, ठीक, कई सारे बड़े बड़े बिजनेस हैं इनके, तो बाकी स्टेट भी इनके साथ काम करने के लिए तैयार रहेंगे। और कहीं ना कहीं ये इनके लिए पॉजिटिव तरीके से काम कर रहा है, वो पीआर की तरह काम कर रहा है इनके लिए। Vedanta को लेकर अगर आप देखोगे तो कोविड के वक्त ये बहुत ज़्यादा सस्ता था और तब मैंने कई सारे वीडियोस बनाए थे। कंपनी अपने आप को डीलिस्ट करवाने की भी कोशिश कर रही थी, हालांकि वो हुई नहीं। तब मैंने कहा था कि देखो खरीदो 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 और बेचना मत शेयर्स को, रखे रहो इसको लॉन्ग टर्म के लिए, बेहतर फायदा होगा। और आप खुद सोचिए कि अगर आपकी तब पैंसठ रुपए से भी नीचे जब शेयर मिल रहा था 2020 में, तब अगर आपने खरीदा होता तो उससे ज़्यादा आपकी बाइंग प्राइस से ज़्यादा का आप अभी तक डिविडेंड ले चुके होते, और शेयर प्राइस में तेज़ी तो है ही है यहाँ पर, तो बहुत ज़्यादा फायदा वहां पर आपको देखने को मिल भी जाता। Vedanta को लेकर हालांकि एक नेगेटिव अपडेट है ये।
और वो है Vedanta रिसोर्सेज। Vedanta रिसोर्सेज कौन सी कंपनी है? वो Vedanta लिमिटेड नहीं है, अगेन कह दूं वो इनकी पेरेंट कंपनी है, ठीक है। तो यहां पर अगर आप देखिए तो London based Vedanta Resources, the holding company of India's Vedanta Limited, Thursday terminate rating service of Moody's after the latter downgraded the company's rating on debt concern. देखो भैया, मूडीज ने इनके लिए रेटिंग दी कि देखो कंपनी का जो कर्जा है उस पर थोड़ा सा कंसर्न जरूर है और रेटिंग इनकी इन्होंने खराब दी, तो इन्होंने क्या किया, टर्मिनेट कर दिया भाई सब मूडीज को यहाँ पर अनफेवरेबल रेटिंग कि भैया हमारी फेवर में आपने रेटिंग नहीं दी तो हम कर, हम इसको टर्मिनेट कर रहे हैं। यहाँ पर स्टेटमेंट ये है कि Thursday evening India Vedanta said the Vedanta Resource Limited hereby announced that it has today given notice to Moody's Investor Service to discontinue its rating engagement and to withdraw all the outstanding rating. उन्होंने कहा कि देखो भैया इस सारी रेटिंग को आप हटाइए यहाँ से। On Tuesday the rating holding company Anil Agarwal की जो माइनिंग रिसोर्सेज एम्पायर है, उन्होंने मूडीज को ये स्टेटमेंट बताया भी है। हालांकि मूडीज ने इनको रेटिंग क्या दी थी, तो मूडीज ने इनकी पहले बी टू की जो रेटिंग थी उसको बी थ्री कर दी थी, मतलब घटा दी थी इनकी रैंकिंग। इतना ही नहीं, इनका जो अनसिक्योर्ड बॉन्ड रेटिंग है उसको सी ए ए वन कर दिया, जो पहले बी थ्री था। तो काफी खराब रेटिंग ये मानी जाती है, काफी खराब। और यहां पर अगर आप देखो तो क्यों किया उन्होंने, तो rating agency cited concern that Vedanta has not yet found a source of funding to service its 900 million का जो बॉन्ड है मैच्योरिटी होने वाली है इनकी अप्रैल मई 2023 में 7,450 करोड़ रुपए का ये जो बॉन्ड है वो मैच्योर्ड होने वाला है, मतलब Vedanta को चुकाने पड़ेंगे इतने। अभी भी उन्होंने फंडिंग का कोई रिसोर्स ढूंढा नहीं है और जिसके वजह से मूडीज ने ये किया है यहाँ पर। और जाहिर सी बात है, देखो अगर ऐसा होता है आने वाले दौर में तो कहीं ना कहीं दिक्कत होगी। लेकिन, लेकिन यहां पर Vedanta रिसोर्सेज ने कॉल्ड मूडी, जो मूडीज ने कहा उसको कहा कि भैया ऐसा कुछ नहीं, वो अनरीजनेबल है। Vedanta is in very comfortable position to address all its debt maturities with strong balance sheet, robust liquidity at its operating subsidiaries and strong track record of raising fund through relationship banks. तो उनका ये भी कहना है कि देखो स्ट्रॉन्ग हमारी बैलेंस शीट है और हमारे बैंक के साथ भी अच्छे खासे रिलेशन है, तो ऐसा नहीं है कि जो भी पैसा है हम वो चुका नहीं सकते, हम वो ज़रूर चुका देंगे, इसको टाइम पे चुका देंगे। और कहीं ना कहीं एक कंसर्न ज़रूर था। और डेफिनेटली अगर आप देखो तो एक बात यहाँ पर यह भी है in all Vedanta Resources will have to service 3.8 billion of external debt maturities, 450 million of inter-company loan and annual interest bill of around 600 million over 18 month of period. तो भैया कर्जा तो बहुत ज़्यादा है, पिछले 2022 से लेकर 2024 के बीच में कई सारी मैच्योरिटीज यहाँ पर होने वाली है और ये कंसर्न ज़रूर है जिसकी वजह से Vedanta को मूडीज ने ये कहा है।
Vedanta को लेकर अगर आप देखोगे तो लार्ज कैप कंपनी है ये, 1,15,000 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स काफ़ी हाई है, 5 करोड़ से भी ज़्यादा के वॉल्यूम्स हमें देखने को मिल रहे हैं, बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। कंपनी ने जो प्रॉफिट कमाया था वो काफ़ी कम था, सितंबर क्वार्टर में 1,800 करोड़ का ही था, और वो कम इसीलिए है क्योंकि कंपनी इससे पहले क्वार्टरली 4,500 करोड़ तक के प्रॉफिट कर रही थी, तो प्रॉफिट काफ़ी कम हुआ है। इनके रेवेन्यू अगर आप देखो तो 36,000 करोड़ से भी ज़्यादा के रेवेन्यू जरूर हुए, जो कि अच्छी बात है। और कंपनी की अगर हम बात करें तो प्रमोटर के पास 69.69% की होल्डिंग है, हालांकि पहले भी उतनी ही थी, यहाँ पर जीरो कभी था ही नहीं। एफआईएल्स ने होल्डिंग कट डाउन करी है, म्यूचुअल फंड ने बहुत बड़े शेयर्स यहाँ पर बेच दिए, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी बेची गई है म्यूचुअल फंड्स के द्वारा। 2.10% की होल्डिंग 0.82 पर आ चुकी है। इंश्योरेंस कंपनी के पास 0.58 पहले नहीं थी, इससे ज़्यादा ही थी, तो ऐसा नहीं कि इतनी बड़ी होल्डिंग यहाँ पर बड़ी है, लेकिन हाँ अभी 9.50% की होल्डिंग। लेकिन कंसर्न क्या है कि प्रमोटर के पास भले ही बहुत बड़े शेयर, लेकिन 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 सारे के सारे गिरवी पड़े हुए हैं, ये कंसर्न जरूर है। देखो समझना चाहिए इस चीज़ को। और Vedanta की अगर हम बात करें तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि Vedanta ने डिविडेंड बहुत अच्छा पे किया है, ठीक है। और मैंने इसका अगर आप देखो तो इसके बारे में मैंने अपने थंबनेल में भी बताया कि पैंसठ रुपए का डिविडेंड दिया, मतलब कि 2022 में पहले 13 रुपए, फिर इकतीस रुपए पचास पैसे, फिर उन्नीस रुपए पचास पैसे, कुल मिलाकर ऑलमोस्ट पैंसठ रुपए का इसने इस साल डिविडेंड पे किया है। अभी दिसंबर में भी ये पे कर सकता है, क्योंकि अगर पिछले साल भी देखो तो पिछले साल भी इसने अच्छा डिविडेंड पे किया था, दिसंबर में भी पे किया था, तो इस बार हो सकता है कि दिसंबर में भी आपको डिविडेंड देखने को मिले, तो शायद डिविडेंड बहुत ज़्यादा हो जाएगा पूरे साल में। Vedanta ने अगर आप देखो तो रेवेन्यू में बहुत बड़ी तेजी है, इनके प्रॉफिट में अगर आप देखो तो बहुत बड़ी तेजी है, लेकिन 2023 के दोनों ही क्वार्टर में इनका जो प्रॉफिट है वो कुल मिलाकर आपको देखने को मिलेगा साढ़े छह हजार करोड़, जो कि कम है 2022 से कंपैरिजन में। Vedanta डेफिनेटली खरीदारी करने का सही मौका तो नहीं है अभी, और शेयर जो है वो रेड फ्लैग भी है क्योंकि प्रमोटर की सारी की सारी होल्डिंग यहाँ पर गिरवी है। 6.35 का पी है, देखने में सस्ता लग रहा है, लेकिन मेरे हिसाब से अभी थोड़ा महंगा हो चुका है Vedanta, और इस चीज़ को समझना पड़ेगा। यहाँ पर होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करें तो होल्डिंग में आप देख सकते हो कि डोमेस्टिक के पास 9.55% की होल्डिंग है, 0.82 म्यूचुअल फंड, काफ़ी बड़ी बिकवाली म्यूचुअल फंड ने यहाँ पर करी है, और रिटेल वालों के पास 8.69% की होल्डिंग है, और ज़्यादातर खरीदारी रिटेल नहीं करी है। 7.03% की जो होल्डिंग थी जून में वो बढ़कर हो चुकी है उनकी 8.69%। देखो ओवरऑल Vedanta को लेकर मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि हाँ कंपनी बहुत अच्छी है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, काफ़ी अच्छा डिविडेंड हर साल पे करती भी है, लेकिन फ्रेश एंट्री करने के लिए कौन सा लेवल सही होगा ये समझना चाहिए। और मुझे 322 का लेवल सही नहीं लग रहा है। मैं कहूँगा कि 300 रुपए के नीचे अगर Vedanta जाएगा तो शायद थोड़े बहुत मौके आपको बनते हुए वहां पर नजर आ सकते हैं।
ना कि 322 का। और ये जो खबर आई है इनके डेट को लेकर, मैच्योरिटीज़ को लेकर, डेफिनेटली ये एक कंसर्न ज़रूर है, भले ही Vedanta इससे अग्री करे या ना करे, लेकिन Vedanta बहुत बड़ी कंपनी है। तो पहली बात मैं ये भी मानता हूँ कि जितने भी इनके मैच्योरिटी आने वाली है बॉन्ड्स वगैरह की, वो कोई दिक्कत नहीं होगी इन्हें, ये चुका देगी आराम से, उतनी बड़ी कंपनी है ये। तो Vedanta खरीदारी करी है, बने रहिए यहाँ पर, फ्रेश बाइंग की बात है, तीन सौ रुपये के नीचे जाने का इंतजार करना चाहिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vedanta लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.